Hello friends, welcome to my smart classes. इस वीडियो में जो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, जो झारखंड के जो स्थापत्य कला के बारे में हम लोग पढ़ रहे थे, उसी को आगे पढ़ेंगे, जिसमें अब तक जो है कुल दस मंदिरों के बारे में हम लोग पढ़े थे। उसके बाद जो है आगे हम लोग और भी विभिन्न मंदिरों के बारे में पढ़ेंगे और साथ ही साथ ये भी देखेंगे कि किस तरह से इसको याद रखा जा सके। जो ट्रिक्स बताएंगे उन ट्रिक्स के माध्यम से जो है इन जगहों को जो है याद रखा जा सकता है और प्रश्न कैसे पूछता है उस पर भी डिस्कस करते चलेंगे। और देखिए यहाँ पर जो भी ट्रिक्स बताया जा रहा है याद रखिए कि उसको पर्सनली ना ले, और ये सिर्फ एक याद करने का माध्यम होगा और इसके अलावा कुछ नहीं होगा। अगर आप इस चैनल में नए हैं तो सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी का बटन ज़रूर दबाइए, जिससे कि सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए आगे बढ़ाते हैं। इसके बाद जो है कौलेश्वरी मंदिर, तो ये जो है किस ज़िले में है? ये जो है चतरा ज़िले में है। और ये किस पहाड़ पर स्थित है? ये जो है कलुहा पहाड़ पर स्थित है। और यहाँ पर जो है सबसे बड़ी जो विशेषता है, कलुहा पहाड़ को जो है हिंदू, बौद्ध और जैन धर्मों का संगम स्थल भी कहा जाता है। ये याद रखिए कि अगर झारखंड के संदर्भ में पूछ दिया जाए कि किस स्थल को जो है हिंदू, बौद्ध और जैन धर्मों के संगम स्थल के रूप में जाना जाता है, तो वो जो है कलुहा पहाड़ को कहा जाएगा। अब हम लोग देखते हैं कि इसको याद कैसे रखा जाए। तो देखिए कौलेश्वरी मंदिर, तो इसको थोड़ा सा अलग अलग बांट दीजिए, जैसे कि काला ईश्वर, ठीक ना। तो इसमें जो किस ज़िले में है, तो ये जो है चतरा ज़िले में है। तो चतरा को जो है चादर से रिलेटेड कीजिए, और जब आपने जो है किसी काले ईश्वर का कल्पना कीजिए, जब उसको देखें तो क्या हुए कि वो आप जो है चद्दर के नीचे छिप गए हैं। इस तरह से जो है अपने दिमाग में एक चित्र बनाइए, जिससे ये बहुत जो है आसानी से याद रहेगा। और इसके बाद जो है कलुआ पहाड़, यानी कल कल्लू का बैल समझ ले समझ सकते हैं, ठीक ना। वहाँ पर क्या है कि हिंदू और बौद्ध और जैन धर्म का जो है क, मतलब कल्लू के बैल में जो है उसको बांध कर जो है घुमाया जा रहा है। इस तरह से उस पहाड़ के नीचे जो है ये किया जा रहा है। तो इस तरह से जो है इसको याद रख सकते हैं। देखिए प्रश्न क्या क्या हो सकता है इस पर भी बात करते हैं। तो सबसे पहला प्रश्न यही होगा कि कौलेश्वरी मंदिर किस जिले में है, तो इसका आंसर क्या होगा, चतरा। आपको याद आ जाएगा कि चादर से चतरा था। इसके बाद जो है किस पहाड़ी में है, तो कल्हुआ पहाड़ी में है, तो ये कल्लू का बैल से याद रह जाएगा। और संगम स्थल के रूप में तो हिंदू, बौद्ध और जैन धर्म का जो है संगम स्थल कलुहा पहाड़ होगा। इसके बाद जो है प्रसिद्ध मंदिर है छिन्नमस्तिक मंदिर, ये मंदिर जो है रामगढ़ के राजरप्पा में है और ये जो है दामोदर एवं भेड़ा या भैरवी नदी के संगम पर स्थित है। इसका एक अन्य नाम है वन दुर्गा मंदिर और इसमें प्रसिद्ध जो है इक्यावन शक्तिपीठों में से एक जो है छिन्नमस्तिक मंदिर भी है। तो ये ऐसे ही बहुत प्रसिद्ध मंदिर है, इसमें कोई ट्रिक्स की कोई ज़रूरत नहीं होगी, लेकिन याद रखिएगा कि छिन्नमस्तिक का जो मंदिर है वो रामगढ़ में है। इसका जो एक प्रश्न जो होता है वो है ये किस नदी के संगम पर है, तो ये जो है दामोदर और भेड़ा या फिर भैरवी नदी के संगम पर है। इसका अन्य नाम क्या है? वन दुर्गा मंदिर। इसके बाद है महामाया मंदिर, तो ये मंदिर जो है गुमला में है, ठीक ना। और किस गांव में है? हापा मुनि में। और इसका निर्माण जो है नागवंशी राजा गंज घंट गजघंट राय ने किया था। तो अब इसको याद कैसे रखेंगे? तो देखिए माया जो है गुम हो गई है, कहाँ गुम हो गई है? गमला ही उसे मान लीजिए। महामाया कहाँ गुम हो गई है? गुमला में, ठीक ना। या फिर माया जो है गमले में गुम हो गई है। आप किसी से भी कोरिलेट कीजिए, चाहे वो गमला हो चाहे गुम होने पर, दोनों में से किसी एक से कोरिलेट कर दीजिए। और ये किस गांव में है? ये जो है हैप्पी गांव में है। और इसका निर्माण जो है गांजा यानी गंज गज घंट राय जो है गांजा पिए हुए थे और इसका निर्माण किए थे। सिर्फ कोरिलेट करना है। यहाँ पर जो ज़्यादातर प्रश्न जो होंगे यही होगा कि महामाया मंदिर जो है किस जिले में है, ये अक्सर पूछता जाता है। इसके बाद है टांगीनाथ मंदिर, ये जो है गुमला में है और इसको जो है मंच गाँव मंच गाँव पहाड़ी में जो है ये स्थित है। तो टांगी जो होता है एक झारखंड में जो है ये जो है टांगी जिससे काटा जाता है उसी को टांगी कहा जाता है। ये जो है या तो इससे आप कल्पना कर सकते हैं कि एक गमला है, उस गमले को जो है इससे काटा जा रहा है। तो ये टांगीनाथ मंदिर जो है कहाँ है? गुमला में है, ठीक ना। ये मझगांव पहाड़ी में स्थित है। इसके बाद है कपिलनाथ मंदिर, ये जो है गुमला के दोइस नगर दोईसा नगर में ये स्थित है और इसका निर्माण जो है नागवंशी राजा राम शाह ने 1710 ईस्वी में इसका निर्माण किया था। तो बस कपिल देव यहाँ से याद कर लीजिए, यहाँ से आप या तो गुम हो गया है या फिर गमला से रिलेट कीजिए, या फिर कपिल जो है गमला से बॉलिंग कर रहा है, इस तरह से याद कीजिए कि कपिल जो है, कपिल देव जो है वो गमला का बॉल से जो है बॉलिंग कर रहा है।
इसके बाद है सती मठ चिंतामणि मंदिर, ये भी जो है गुमला में जो है है और ये पालकोट में स्थित है। तो इसको जो याद रखने का ही है, सती जो है जो अपने पति के डेथ होने पर जो होता है, तो याद कीजिए कि कोई चीता है जो कि गमले में है और इसमें जो है एक महिला जो है सती हो रही है। इस तरह से आग उठते हुए ध्यान दीजिए जिससे कि ये याद आ जाए। इसके बाद है आंजन ग्राम के मंदिर, ये भी गुमला में है, ये जो है अरंगी परगना में है। तो ये आंजन, इसको आंगन से याद कीजिए, आंगन में जो है बहुत सारे गमले सजे हुए हैं। देखिए जो अलग जो अल, अलग से जो बताया जा रहा है जिन शब्दों को, उस पर ध्यान दीजिए, आपको ये याद आ जाए कि आंजन से ही आंगन बना है और गुमला से ही गमला बना है, तो आपको याद रहेगा। इसके बाद है वासुदेव राय मंदिर, ये भी गुमला में है, कोरम्बे ग्राम में, ठीक ना। तो यहाँ पर जो है दो व्यक्ति को बना दीजिए, एक है वासु और एक है देवराय, ठीक ना। तो इन दोनों से जो है कोरिलेट कीजिए गमले को, ठीक ना। दो व्यक्ति है वासु और देवराय, ये जो है गमले से लड़ रहा है, तो ये याद रहेगा। इसके बाद है राधा वल्लभ मंदिर, तो ये राधा वल्लभ मंदिर जो है रांची के चुटिया में है, ठीक ना। तो ये राधा, ठीक ना, और ये रांची, इससे जो है इसको कोरिलेट कीजिए। तो राधा एकदम इजी याद आ जाएगा किस राधा की बात की जा रही है। तो वो लड़की जो है राधा नाम की एक लड़की है जो रांची में जो है अपनी चोटी को बना रही है। रांची के चूट, मतलब यहाँ पर जो चुटिया लिखा हुआ है उसको चोटी समझिए, और वो जो है राधा नाम की एक लड़की है जो रांची में जो है अपने चोटी को संवार रही है। इसके बाद है जगन्नाथ मंदिर। ये जगन्नाथ मंदिर जो है ये रांची में है, ये बहुत ही फेमस मंदिर है, कोई ट्रिक्स की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अक्सर रांची जो है जानते ही हम लोग कि झारखंड की राजधानी है। इसके बाद इसका निर्माण जो है नागवंशी नरेश राम शाह के खेरचोमदार ठाकुर एनिस शाह ने सोलह सौ इक्यानवे में जो है इसको बनवाया था। इसके बाद है मदन मोहन, ठीक ना, मदन और मोहन दो दोस्त हैं, ठीक ना। इसका किस ज़िले में है? ये रांची में है। इसका निर्माण जो है नागवंशी नरेश रघुनाथ शाह ने सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में बनाया था। और इसके शिल्पकार जो है ये अनिरुद्ध थे। अब इसको याद कैसे रखा जाए, तो दो दोस्त हैं मदन और मोहन, ठीक ना। ये दोनों दोस्त जो है रांची में कहीं रहते हैं और वहाँ पर जो है नागवंश यानी कि नाग जो है देवता है और जिसको जो है रघुनाथ जो है उसको पाल के रखा है। या फिर मदन और मोहन जो है रांची घूमने जाते हैं, ऐसे भी याद रख सकते हैं। लेकिन अगर आपको पूरे राजा के नाम के साथ याद रखना है तो वो जो है ये दोनों दोस्त रांची घूमने जाते हैं और यहाँ पर जो है नागवंश यानी कि नाग देवता का जो है ये कौन पाल के रखा है, रघुनाथ शाह ने। इसके बाद है देवी मंदिर। ये मंदिर जो है रांची में है और ये देवरी ग्राम में है। इसको याद रखिए बस, इसमें ज़्यादा ये इम्पोर्टेंट नहीं है। सूर्य मंदिर ये बहुत इम्पोर्टेंट है जो कि रांची में स्थित है और इसका निर्माण जो है संस्कृति विहार संस्था के द्वारा किया गया है। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, कभी ना कभी एग्जाम्स में आएगा ही आएगा ये प्रश्न। और इसमें प्रश्न ये बनेगा कि इसका निर्माण जो है किसके द्वारा किया गया है या फिर किस संस्था के द्वारा किया गया है। तो ये जो है संस्कृति विहार संस्था के द्वारा किया गया है। इसको एकदम याद रखिएगा, हर हाल में इसको याद रखिएगा कि सूर्य मंदिर को जो है संस्कृति विहार संस्था के द्वारा जो है इसको बनाया गया है और ये किस जिले में है, ये रांची में है। इसके बाद है वेणु सागर मंदिर, ये जो है पश्चिम सिंहभूम में स्थित है। और फिर है रंकनी देवी, ये जो है पूर्वी सिंहभूम में है। ये सब मंदिर का नाम याद रखिए और जिला ही रखिए, लेकिन कुछ जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है, जैसे कि सूर्य मंदिर हो गया, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। फिर मदन मोहन मंदिर, ये जगन्नाथ मंदिर, ये वाला, और इसके बाद जो है अंजना ग्राम के मंदिर, ये हो गया। फिर कपिलनाथ मंदिर, इसके अलावा महामाया मंदिर और छिन्नमस्तिके और कौलेश्वरी, ये सब जो है बहुत ही महत्वपूर्ण मंदिर है जिसको याद आपको रखना है। और अभी जो Jssc का जो वैकेंसी आया है उसमें जो है इससे प्रश्न बहुत ज़्यादा संभावना जो है कला एवं संस्कृति के अंतर्गत आ सकता है कि कौन सा मंदिर जो है किस ज़िले में है, ये याद रखना बहुत ही ज़रूरी है। ये वीडियो आपको जैसा भी लगा हो लाइक डिसलाइक कमेंट्स करके बताएं। और आपको अगर झारखंड से संबंधित और किस प्रकार के वीडियो चाहिए इस पर जो है कमेंट कर सकते हैं। और साथ ही साथ जो है इसको शेयर ज़रूर कीजिए अपने दोस्तों के बीच में। Thank you.